आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम एक ऐसी वीर गाथा की बात करेंगे कि आप जोश से सराबोर हो जाएंगे। ऐसी वीर गाथाएं हमको बहुत ही कम देखने को मिलती है। हम बात करेंगे बैटल ऑफ रेजांगला की। आपने उन्नीस सौ बासठ का वॉर तो सभी ने सुना है। भारत ने 1962, 1965, 1971, 1999 ये बेसिकली चार वॉर्स लड़े हैं, जिसमें 1962 भारत हारा है। चाइना हमारा एक पूरा एरिया अक्साई चिन ले गया। अब अगर हम बात करते हैं बैटल ऑफ रेजांगला की, तो ये जो बैटल है दोस्तों, चाइना ने सब हरा दिया, लेकिन इस यहां पे ये नहीं जीत पाए थे। ऐसा था, जीते तो थे, मतलब चाइना जीता था, लेकिन भारत के जवान, भारत के 123 जवान चाइना के 5000 सोल्जर्स पे भारी पड़ गए थे। बुरी हालत कर दी थी दोस्तों, बुरी हालत। तो हम बात करेंगे दोस्तों साइनो इंडियन वॉर की और बैटल ऑफ रेजांगला की तो बात करेंगे क्योंकि लेक्चर ही उस पे है। तो दोस्तों ये कहानी है उन्नीस सौ तिरसठ में, मैं आपको बताता हूं उन्नीस सौ तिरसठ में क्या हुआ। फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ में तब बर्फ पिघली तो एक लद्दाखी शेफर्ड था, वो रेजांगला गया और उसने देखा कि अरे ये भाई पूरी की पूरी बैटल फील्ड है, हमको भारतीय जवानों की बॉडीज, जमी हुई बॉडीज मिल रही हैं। टेम्परेचर जो था वो माइनस टेन और माइनस ट्वेंटी डिग्री में फ्लक्चुएट कर रहा था। अभी प्रेडेटर्स आए नहीं थे भाई, ये लद्दाख का रीजन है और यहां पे भी भेड़िए हो गए और बहुत सारे जो जंगली जानवर है वो घूमते रहते हैं और उनका तो ये खाना थे, लेकिन अभी तक आए नहीं। तो रेजांगला का पूरा का पूरा जो लैंडस्केप था वो व्हाइट था, एकदम बर्फ जमी हुई थी। और जब इस शेफर्ड ने देखा, चरवाहे ने देखा, अरे बाप रे बाप रे बाप, ये क्या है भाई, तो उसने तुरंत इंडियन आर्मी जो कि चुशूल सेक्टर में थी उसको इन्फॉर्म किया। अब इंफॉर्मेशन गई हेडक्वार्टर्स में दिल्ली में, तुरंत सर्च पार्टी आई, ऑफिसर्स थे brigadier T N Raina, red cross representative, ये सब आए रेजांगला में। और उन्होंने जब देखा तो उनकी आंखों से आंसू गिरने लगे, जितने भी इंडियन लीडर्स आए थे यहां पे। आप समझिए कि यहां पे कैप्टन किशोरी, किशोरी लाल अपने एस्से द गॉड्स ऑफ वेलर में बताते हैं कि जब हम रेजांगला पहुंचे 10 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ में, तब हमने भारत माता के बेटों की बेटों को देखा और वो भारत माता की गोद में सो रहे थे। यह साफ नजर आ रहा था कि बहुत भयानक युद्ध हुआ। चाइना ने हैवी बंबार्डमेंट किया, बट स्टिल किसी के पीठ में गोली, गोली नहीं लगी थी।
जो बॉडी थी, जो हमारे वीर योद्धाओं की बॉडी थी, हर बॉडी में 30 से 35 बुलेट्स थी। नायब सूबेदार हरिराम की बॉडी में सैंतालीस गोलियाँ लगी थी। एक बंकर शील्ड, उसमें 800 बुलेट थी, 800 बुलेट होल्स थे। ये चीज रेजांगला में कोई बंकर इंटैक्ट नहीं था, खाली यही बंकर था। बंकर्स की वहाँ पे कमी थी, लेकिन फिर भी हमको कोई विड्रॉल या पैनिक दिखा ही नहीं। हमारे जो जवान थे, भारतीय जवान थे, वो खड़े रहे, ट्रेंचेस पे खड़े रहे, लड़ते रहे, एक एक गोलियों को उन्होंने लिया अपने ऊपर, लेकिन आखिरी वक्त तक कोशिश की कि चाइना यहाँ से आगे ना बढ़ पाए। हमको ब्रोकन लाइट मशीन गन्स मिली, हमको हरिराम जो है उनके सर पे बैंडेज लगी हुई मिली। तो ये हमने देखा और हम सब रोने लगे। हमने सब सबकी फोटो ली, उसके बाद फिर हमने एक लिस्ट बनाई जो जितने भी हमारे जवान हैं जो वीर गति को प्राप्त हुए, और उनके बाद इनका क्रेमेशन किया, अंतिम संस्कार किया। और जब अंतिम संस्कार हो रहा था, हर कोई रो रहा था, एवरी वन वॉज क्राइंग। ऐसा हुआ। ब्रिगेडियर टी एन रैना जो कि बाद में आर्मी के चीफ बने, वो इतने इमोशनल हो गए थे कि उनको तो अपने आँखों से प्रोस्थेटिक तक हटा, हटाना पड़ा था, वो इतने ज्यादा इमोशनल हो गए थे। शुरुआत में आर्मी ने तो रिफ्यूज कर दिया था कि अरे ये सब कुछ नहीं है। Actually major Shaitan Singh, major Shaitan Singh को परमवीर चक्र, परमवीर चक्र जो मरणोपरांत मिलता है, परमवीर चक्र जो है वो मिला मेजर शैतान सिंह को। The highest gallantry award is Paramvir Chakra. तो मेजर शैतान सिंह को ये जो मिला, ये लास्ट ऑर्डर थे मेजर शैतान सिंह के माने जा रहे थे। तो शुरुआत में तो इन्होंने बोला कि जो, जो इनके सोल्जर थे, एक्चुअली क्या हुआ था जब लड़ाई हुई थी तो मेजर शैतान सिंह ने बोला कि इसके बारे में दुनिया को पता लगना चाहिए, हमारी आर्मी को पता लगना चाहिए, तुम जाओ। तो वो जो सोल्जर था उसने जाने से मना कर दिया कि नहीं साहब जी मैं नहीं जाऊँगा। उसने कहा जाओ जाओ बताओ जाके। तो जब आर्मी हेडक्वार्टर्स पहुंचा ही इसने बताया तो मानने से मना कर दिया था आर्मी ने, इनके कोर्ट मार्शल की बात आ गई थी। लेकिन बाद में जब फरवरी उन्नीस में जब ये लोग गए और इन्होंने अपनी आँखों से देखा, सबकी आँखें खुली की खुली रह गई, सब हक्के बक्के। ये हुआ था। अब कहानी क्या थी दोस्तों? कहानी ये थी कि उन्नीस सौ बासठ का ये युद्ध, 1962 का ये युद्ध, Sino India war, China Bharat. देखिए भारत चाइना पे बहुत ज्यादा भरोसा करता था, किसी ने भी ये नहीं सोचा था कि चाइना जो है भारत पे अटैक कर देगा। भाई चाइना 1949 में बना, भारत ने सपोर्ट किया, सोशलिस्ट के ही से ही निकला कम्युनिस्ट, कम्युनिज्म आपको पता ही है, सोशलिस्ट एक सॉफ्ट आइडियोलॉजी है, कम्युनिज्म एक हार्ड, लेकिन दोनों सेम ही है, एक सिक्के के दो पहलू।
तो भारत चाइना को बहुत ज्यादा सपोर्ट करता है। इनफैक्ट यूनाइटेड नेशन की सीट तक चाइना को दे दी थी, भारत को ऑफर हुई थी। उस पर मैंने बनाया लेक्चर की यूनाइटेड नेशन में भारत ने क्यों सीट रिजेक्ट की थी, वो लेक्चर आप देखिएगा, वो मैंने किया है, उस पर लेक्चर बनाया है। अब सब कुछ अच्छा चल रहा था, इधर चाइना जो है, हर चाइना के मूव को हम सपोर्ट कर रहे थे। हमने पंचशील एग्रीमेंट साइन किया, फाइव पीस फाइव पॉइंट्स थे उसमें कि हम आपकी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की रिस्पेक्ट करेंगे और कोऑपरेट करेंगे एक दूसरे पे। तो पांच पॉइंट्स थे बहुत इंपॉर्टेंट। 1955 में जाओ इनलाई आया जो चाइना का प्रधानमंत्री था, लेकिन चाइना भारत से खफा होने लगा। देखिए, जब चाइना ने तिब्बत को अपने कब्जे में लिया तब भारत के कान खड़े हुए कि यार ऐसा तो नहीं हो सकता। 1959 में तिब्बत की जो अपराइजिंग हुई वहां पे दलाई लामा भागे। अब दल, भारत ने दलाई लामा को, देखिए भारत कैसे हिंसा बर्दाश्त कर ले, आप ये मुझे बताइए। ये तो चलिए अभी हम आएंगे, ये आप देख सकते हैं कि भारत कैसे हिंसा बर्दाश्त कर ले। तो भारत ने दलाई लामा को शरण दे दी। अब ये चाइना को एकदम आग बबूला हो गया। ये भाई पहले चाइना की बाउंड्री हमसे थोड़ी ना लगती थी, वो तो जब उसने तिब्बत को कंट्रोल करना शुरू किया, तिब्बत को अपने कब्जे में लिया, तब उसकी बाउंड्री हमसे लगने लगी। और याद रखिएगा 1959 के समय समय चाइना में बुरी हालत है, ड्रॉट है वहां पे, ग्रेट लीप फॉरवर्ड ने बुरी हालत कर दी है। अब उसके बाद भाई जवाहरलाल नेहरू को बहुत ज्यादा झटका पहुंचा। ऐसा बोला जाता है कि जवाहरलाल नेहरू की अकस्मात मौत थी 1964 में। जब जवाहरलाल नेहरू मरे थे, उनको इतना धक्का लगा था चाइना के स्टांस पे कि बहुत भरोसा करते थे। और जब उन्नीस सौ बासठ में ये पीठ पे छुरा भोंका तो बड़ा मूड खराब हुआ था। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन भी बताया जाता है। तो भाई ऐसा हुआ। अब उसके बाद जो नीफा है, जो आज का अरुणाचल प्रदेश है, चाइना उसको नीफा बोलता है और क्या कहता है, अरे चाइना का ही पार्ट है यार, अरुणाचल तो चाइना का ही है, हम आज नहीं तो कल आके ले लेंगे, ये बदतमीजी करता है ये। वहां पे चाइना ने रोड बना ली। अब उस समय भारत जो था ना वो थोड़ा कमजोर था, हमने मिलिट्री पे हमने ध्यान नहीं दिया। अभी मैं आपको चाइना के बारे में बहुत बढ़िया चीज बताऊंगा। आज मैं एक और लेक्चर लेने वाला हूं चाइना और भारत पे, मैं काफी लेक्चर लूंगा, तीन लेक्चर लूंगा। एक भारत और चाइना में कंपैरिजन बताऊंगा। देखिए चीन जो है ना वो कभी भी एक स्ट्रांग कंट्री को अटैक कर ही नहीं सकता। चीन की आर्मी बहुत ही कमजोर आर्मी है। चाइना का अगर आप इतिहास उठा के देखेंगे, चाइना और भारत में कंपटीशन रहा है कल्चर को लेकर, लेकिन चाइना कभी युद्ध नहीं जीत पाया। चाइना हमेशा युद्ध हारा है। 2000 साल में चाइना खुद से ही लड़ता रहा पहले तो वॉरिंग पीरियड, उसके बाद चाइना नाइनटीन्थ सेंचुरी, ट्वेंटी सेंचुरी को ह्यूमिलेटिंग पीरियड बोला जाता है चाइना का। जापान ने चाइना पे कब्जा कर लिया, वियतनाम से लड़ने गया, वहां पे मार खाया, ब्रिटेन, अमेरिका, हर किसी ने चाइना पे आधिपत्य जमाया, रशिया, रशिया को तो खैर। तो आप ये समझिए कि चाइना कभी भी एक ताकतवर देश से लड़ ही नहीं सकता, उनके खून में ही नहीं है वो। एक जवान चाइना के 20 जवानों पे भारी है, और ये चाइना ने अभी देख लिया। चाइना हमेशा कमजोर पे अटैक करता है। तो उस समय भारत कमजोर था क्योंकि हमने अपने डिफेंस पे ध्यान नहीं दिया। तो चाइना को पता था कुछ कर नहीं सकते। अब प्रॉब्लम यह थी हमारे यहां कि हमारी उस समय, उस समय जो डिफेंस मिनिस्टर थे वी के मेनन, उन, कृष्ण मेनन, उनसे भी दिक्कत हो गई थोड़ी, है ना। अब इनकी भी जो स्ट्रैटेजी थी बहुत ही खराब थी। अब देखिए ये उन्नीस सौ बासठ में तो गलती है इनकी, बहुत बड़ी गलती है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में गए थे, ये मीटिंग करने गए थे। Lieutenant general B M Kaul जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ये हॉलीडे पे थे, बहुत दिक्कत थी। अब हुआ क्या कि यहां पे प्रॉब्लम ये हो गई कि जवाहरलाल नेहरू ने फॉरवर्ड पॉलिसी अपना ली 1960 में कि अच्छा इधर चाइना, हम भी अपनी पोस्ट बनाएंगे। अब ये चाइना को लगा कि भारत आगे बढ़ने वाला है, ये नहीं करना चाहिए था, लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने बोला कि हम अपनी पोस्ट लगा लेंगे जहां पे चाइना के बॉर्डर्स है ना, जो भारत और चाइना का बॉर्डर है, वहां पे फॉरवर्ड पोस्ट, खूब सारे पोस्ट लगाओ। चाइना को लगा कि भारत एग्रेशन दिखा रहा है, बस काम खत्म। 20 अक्टूबर चाइना के मिलिट्री ने युद्ध छेड़ दिया। ये लगभग एक महीना चला, 21 नवंबर तक चला, और भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा चीन के पास आ गया। भारत की बुरी तरीके से हार हुई। अक्साई चीन पूरा का पूरा चाइना ले गया। इनफैक्ट चाइना आसाम के काफी अंदर तक आ गया था, 90 किलोमीटर अंदर तक। खैर उसको पीछे हटना पड़ा, वो पीछे हटा। तो आज का जो नीफा है अरुणाचल प्रदेश, मतलब I am really sorry, मतलब हमारा अरुणाचल प्रदेश, आसाम, अक्साई चीन, यहां ये लोकेशन थी, यहां पे लड़ाई हो रही थी। ओके, और उस समय माओ जेडोंग चाइना का लीडर था, भारत के लीडर थे जवाहरलाल नेहरू, सर्वपल्ली राधाकृष्णन प्रेसिडेंट थे। भारत की जो आर्मी स्ट्रेंथ थी वो बाईस हजार थी, चाइना की अस्सी हजार थी। तो इसमें भारत की हार हुई। अब अगर बैटल ऑफ रेजांगला की बात करें तो बैटल ऑफ रेजांगला एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। हुआ क्या था कि ये यहां पे जो बैटल हुई थी, बैटल ऑफ रेजांगला, ये 18 नवंबर को हुई थी। आप समझिए कि 18 नवंबर मतलब चाइना ने लगभग हर चीज जीत ली थी, बस ये आखिरी बचा था। चाइना का ये था कि चुशूल सेक्टर, ये जो चुशूल एयरफील्ड है ना, हवाई पट्टी, इसको काट दे, और जब इसको काटेंगे तो ये जो सप्लाई लाइन है वो कट जाएगी और ये लोग नहीं लड़ पाएंगे। लेकिन यहां पे 123 जवानों की टुकड़ी थी, तेरह कुमाऊं चार्ली कंपनी ऑफ बटालियन तेरह कुमाऊं। उस समय भारत को ना माउंटेन पे भी, पहाड़ पे भी लड़ने का ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं था। पहली बार था जब हम पहाड़ पे लड़ रहे थे, हमारे पास जूते नहीं थे, आपको पता है, यहाँ पे नंगे पैरों, कुछ जवान ने तो नंगे पैर। आपको बता दूं कि उस समय हालत क्या थी रेजांगला की। रेजांगला की हालत यह थी दोस्तों कि अगर मान लीजिए कि कोई भी बॉडी का पार्ट खुला है तो वहां पे तुरंत बर्फ जम जाती थी, पानी जो है वो बर्फ हो जाता था। नवंबर की बात है, कड़ाके की ठंड, माइनस तीस डिग्री सेल्सियस, पानी उबालते थे, जैसे ही ठंडा करने, जैसे ही पानी वो गैस बंद की, ठीक है, वो तुरंत बर्फ जम जाता था। ये हालत थी हम, हमारे जवानों के पास ना पहनने के लिए कपड़ा था उस समय और ना ही बहुत आधुनिक हथियार थे। वही three not three life rifle थी जिसको लोड करना पड़ता था।
ये हालत थी, लेकिन उसके बावजूद हमने वो लड़ाई की कि चाइना की बैंड बजा दी। एक एक सोल्जर जो है, अब यही है ना कि जंग जो है ना वो स्ट्रैटेजी से जीती जाती है, जंग स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी से जीती जाती है, हथियारों से नहीं जीती, जीती जाती है। तो अब यहाँ पे जब मेजर शैतान सिंह को, ये मेजर शैतान सिंह जो थे जोधपुर के रहने वाले, भारत के सपूत, तो मेजर शैतान सिंह को इसके लिए परमवीर चक्र मिला। तो उनको यह पता चला कि भाई चाइना जो है वो यहाँ पे अटैक करने वाला है। अब इंडियन आर्मी हेडक्वार्टर्स ने पहले ही बोला था कि भाई अब पीछे हट जाओ, लेकिन ये लोग यहाँ पे डटे हुए और इंडियन आर्मी से संपर्क टूट गया था। ये प्रॉब्लम थी। आपको बता दूँ वैसे मेजर शैतान सिंह ने जो ऑपरेशन विजय था, जो गोवा को एनेक्स किया था, जो नागा हिल्स था, उसमें भी इन्होंने पार्ट लिया था। तो एक्सपीरियंस थे, सैंतीस साल के थे ये उस समय। तो हुआ क्या कि इधर चाइना आ रहे थे, चाइना को जब पता चला तो भाई अब इनके पास हथियार है नहीं, तो क्या करें, तो स्ट्रैटेजी ये बनाई गई कि हमारे पास जितने हथियार है, जितने भी मोटार्स है, भाई चाइना के पास एकदम एडवांस वेपन, तो हमारे पास जो चीज है हम उसको कंसोलिडेट करेंगे और इनको पास आने देंगे, पास आने देंगे। और यहाँ पे आपको बता दूँ कि बहुत सारे बंकर्स भी नहीं थे, रिजेस खुद खोद खोद के उन्होंने जो गलियाँ होती है ना खुद खोद खोद के बनाई थी। तो पास आने देंगे और जैसे ही पास आएँगे वार करेंगे। तो पहली कंपनी आई 18 नवंबर सुबह, 18 नवंबर, और मेजर शैतान सिंह ने इससे पहले बोल दिया था कि अगर कोई जाना चाहे तो वो जा सकता है, इसमें वीर गति को प्राप्त होना ही होना है, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। तो अगर कोई वापस जाना चाहे तो जा सकता है, लेकिन मैं यहाँ पे अकेला लड़ूँगा, कोई भी वापस नहीं किया। आर्मी एक परिवार की तरह यार, जब इंडियन आर्मी इतनी डिसिप्लिन्ड है ना, इनका सोचने का तरीका ही अलग होता है। इनके लिए पहले है देश, फिर इनके जो कंपनी मतलब जो इनकी टीम है, और आखिरी में अपने बारे में सोचते हैं। तो ये एक परिवार होता है। आर्मी जो है ना वो अगर आप परिवार, अगर आर्मी की जो बटालियंस होती हैं अगर वो परिवार की तरह नहीं रहेंगी ना तो एक दूसरे को बचा ही नहीं पाएँगी ऐसा। तो इसीलिए कोई नहीं गए, सब रहे। फिर पहली टुकड़ी आई चाइना की, और जैसे ही पहली टुकड़ी आई तगड़े से वार किया यहाँ पे, गोलियों की बौछार जो भी था हमारी आर्मी के पास खत्म। दोपहर आते आते समझ लीजिए कि चाइना का जो पहला टुकड़ी थी उनको खत्म कर दिया, यानी कि हमारी जीत हुई। तो फर्स्ट अटैक में हमने जीत, लेकिन ये ना वेव सारी थी, पहली वेव आई, हमने उनको हरा दिया। तो सब सेलिब्रेट करने लगे। तो शैतान सिंह ने बोला कि इतनी जल्दी सेलिब्रेट ना करो, अभी भाई ये पहली वेव है, अभी और वेव आना बाकी है। तो अब उसके बाद चाइना जो है वो और खतरनाक हथियार लेके आया कि भाई इनको ऐसे हराना बहुत मुश्किल है। तो अब हमारे पास हथियार भी कमी, हथियार भी कम होते जा रहे थे, बड़ी खतरनाक, क्या करें। तो जब हथियार की कमी हुई तो भाई इनके पास यह था कि इनको बहुत पास आने दो, इनको पास आने दो, और जब ये पास आएँगे तो भाई हैंड टू हैंड कॉम्बैट करेंगे। तो चाइना से ये जो बैटल ऑफ रेजांगला हुई, यहाँ पे हैंड टू हैंड कॉम्बैट हुई थी।
समझिए कि चाइना बहुत पास आ गए। अगली जो वेव आई चाइना बहुत ऐसे, क्योंकि बहुत कोहरा था, बर्फ थी, ये लोग छुपे हुए थे, आते गए आते गए आते गए, और जैसे ही बहुत पास आए Indian Soldiers झपटे चाइना के ऊपर, और एक एक को पर एक एक समझिए, एक एक इंडियन सोल्जर जो है वो दस दस पे भारी था। मारा, घसीट घसीट के मारा, बुरी हालत। और फाइनली हम देखते हैं कि चाइनीज को बहुत क्षति पहुंचाई, लेकिन दोस्तों चाइना के पास नंबर्स बहुत ज्यादा थे, पाँच से छह हजार चाइनीज थे। तो ये बिल्कुल पक्की बात है कि हजार चाइनीज को तो साथ में ले डूबे। जो हमारे सोल्जर्स थे ना, उन्होंने अकेले, मतलब समझ लीजिए कि 120 की कंपनी ने अकेले हजार से 1200 सोल्जर्स को संभाल लिया, अपने से 10 गुना ज्यादा बड़ी आर्मी को। लेकिन उसके बावजूद उधर से गोलियाँ बरस रही थी। अब भाई गोली के सामने आप कब तक रेजिस्ट करेंगे? और 114 जवान जो है वो मारे गए। पाँच को प्रिजनर्स ऑफ वॉर, प्रिजनर कैदी ले लिया, इसमें एक निहाल सिंह भागने में कामयाब हो गए। तो यहाँ पे जब मेजर निहाल सिंह भागे, चाइना ने इनको प्रिजनर ले लिया, और वहाँ से जैसे ही इनको, इनको लगा कि ये बस भागने का तरीका, भागने का अभी ये सही मौका है, तो भाग खड़े हुए। तो उसके बाद फिर इन्होंने आर्मी को आके स्टोरी बताई कि ऐसा हुआ। तब यह पता चला कि भाई इतनी ज्यादा बहादुरी। और मेजर शैतान सिंह जो थे वो हर किसी को जाके पर्सनली मोटिवेट कर रहे थे कि पीछे हटना नहीं है, लड़ते रहना है। और इसीलिए मेजर शैतान सिंह को यहाँ पे, ये शैतान थे चाइनीज के लिए। और सोचिए कि चाइना भी बहुत इंप्रेस हुआ था। चाइना इतना ज्यादा इंप्रेस हुआ था इस बैटल से कि भाई इतनी गजब वीरता कि चाइना ने क्या किया था कि जहाँ पे बैटल हुई थी वहाँ पे अपने बंदूक गाड़ के ऊपर जो उसकी वो होती है ना, तो नली जो होती है, तो वहाँ पे अपनी टोपी लटका दी थी। ये एक ट्रिब्यूट है, एक रिस्पेक्ट है कि भाई वाकई में दुश्मन को भी एक रिस्पेक्ट दी कि जो तुमने युद्ध लड़ा है वो काबिले तारीफ है। इतनी ठंड में, इतनी ऊंचाई पे जहाँ पे ऑक्सीजन की कमी है, यहाँ पे सोल्जर्स बताते थे कि अगर हम पाँच मिनट तक लगातार बोलते थे तो हमारी सांस फूलने लगती थी, लेकिन यहाँ पे जो तुमने युद्ध लड़ा है काबिले तारीफ है। तो ये जो बैटल थी, इट इज वर्थ रिमेम्बरिंग। और फाइनली फिर तीन दिन बाद 21 नवंबर को वॉर रुकता है और फिर स्टेटस को जो है वो मेंटेन होता है। तो अब उस समय भी देखिए गलवान वैली पे चाइना ने अटैक किया, तो गलवान वैली चाइना का बहुत फेवरेट है। रेजांगला जो था ना वो आखिरी फ्रंट था और इसी को ही गार्ड कर रहे थे मेजर शैतान सिंह। चुशूल वैली जो है वो लद्दाख सेक्टर में, मतलब लद्दाख में आता है। और सुबह साढ़े तीन बजे हुआ था ये, सुबह साढ़े तीन बजे पाँच हजार Chinese सोल्जर्स ने हमला किया था। ये चीज है। अच्छा, ये तो चलिए मैं आपको बता ही चुका हूँ, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ये पूरी की पूरी कहानी है। और वही है कि हजार से पंद्रह सौ सोल्जर्स जो है वो मारे गए थे।
फिर वही है कि इक्कीस नवंबर को फिर यूनिलेटरल सीज फायर हुआ कि भाई ठीक है, क्योंकि अब चाइना पे प्रेशर भी बन रहा था ना। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि भारत की उस समय किसी ने मदद क्यों नहीं की। हम चाइना से युद्ध में थे लेकिन भारत की किसी ने मदद नहीं की, और यह भी बहुत बड़ा एक झटका था। तो ये चीज है। उसके बाद मेजर शैतान सिंह को परमवीर चक्र मिला और आठ और वीर चक्र जो है वो नवाजे गए और चार सेना मेडल मिले। कुमाऊं रेजिमेंट जो है अपनी वीरता के लिए जानी जाती है। आप समझिए कि यूनेस्को ने जो eight most bravest battle fought हुई है ना, इसमें battle of rezang la भी है, ये चीज है। और तभी से, तभी क्या, अब इस समय तो इंडियन आर्मी बहुत ही ताकतवर है, अब चाइना की औकात नहीं है, अब किसी की औकात नहीं है। अब चाइना को पता है, याद रखिएगा, अगर चाइना युद्ध कर दे, उसके बाद जो है उन्नीस सौ बासठ के बाद भी चाइना से कई युद्ध लड़े हमने, लेकिन हमेशा चाइना को हराया, चाहे वो 1967 का बॉर्डर डिस्प्यूट हो, चाहे 1980s में हो, चाइना को हमने हमेशा हराया है। चाइना की अब औकात ही नहीं है यार, ये लोगों को फर्स्ट हैंड मिलिट्री एक्सपीरियंस है ही नहीं, ये चीज है, इनके पास क्वांटिटी है, क्वालिटी है ही नहीं। तो अभी अगर वॉर होता तो किसी दिन भी वॉर हो जाए चाइना को हम हरा देंगे, बहुत आसानी से हरा देंगे, ये चीज। तो ये लेक्चर था, और आप लोग टेस्ट जो है वो जरूर अटेम्प्ट करो। हर दिन शाम पांच बजे हमने UPSC के लिए टेस्ट बनाया और वो आप लोगों के लिए बनाया है। अभी कल जो है काफी कम बच्चे आए थे, भाई ऐसा नहीं करो, ज्यादा लोग जाओ टेस्ट करो, आप लोगों के लिए बनाया है। तीन सौ सवाल हैं और आठ अक्टूबर को सौ सवाल, एक पूरा प्रॉपर टेस्ट होगा UPSC से पहले, एग्जाम से पहले। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ।